इस्रेल को बड़ा सहाइता पाकेज देगा अमेरिका अमेरिका एफ-16 और एफ-35 लड़ा को विमान तेनात करेगा इस्रेल के पास जंगी जहास तेनात कर सकता है अमेरिका फिलस्तीन की और से इस्रेल पर किया गए हमने के बाद दोनों देशों के बीच जंग और तेज हो गई है फिलस्तीन की और से दागे गए रॉकेट के जवाब में इस्रेल की और से भी ताबर तोड बंबारी की जा रही है इस बीच अब जंग में अमारिका की भी एंट्री हो गई है अमारिका ने इस्रेल की मदद के लिए अपने जंगी जहाजों को तयार रहने और पूरवी भूमध्य सागर जाने का आदेश दिया है पश्चमी मीडिया के मताबिक अमारिके फिलस्तीन के खिलाब जंग में अपने युद्वोत को अतारने की तैयारी करनी है अमेरिका की ओर से युद्वोत को इस्रेल भेचने के पीछे एक बड़ी वच्छे हमास को मिलने वाले अतिरिक्त हत्यारों की खेब को रोकना और उस पर नज़र रखना यही नहीं अमेरिका एफ-16 और एफ-35 लड़ा को विमान तैनाथ करने वाला है मतलब अब अमेरिका और इस्रेल मिलकर हमास पर डबल अटाक करेंगे लेकिन हमास भी अकेला नहीं है हमास के पीछे इरान खड़ा है साथी पर्दे के पीछे कई और देश हमास की मदद कर रही है ऐसे में इस्रेल को ये जंग जीतने के लिए कच्चे चने चबाने पर सकते हैं क्योंकि हमास के पास अभी ऐसे लड़ाके और हत्यार मौचूद है जो इस्रेल की सेना का मुह तोड़ मुकाबला कर रही है